हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे झारखंड मध्यमा परीक्षा के एग्ज़ाम डेट के बारे में और साथ ही हम आपका admit card के बारे में भी बताएँगे कि आपका admit card कब से मिलने जा रहे हैं। तो चलिए, जो भी स्टूडेंट इस बार jharkhand sanskrit board exam में बैठने वाले हैं, जो भी स्टूडेंट झारखंड मध्यमा परीक्षा में एग्ज़ाम देने वाले हैं, उन सारे स्टूडेंट के लिए खुशखबरी है कि आपका एग्ज़ाम अब शेड्यूल कराए जाएँगे। तो इन सारी बातों पर हम आज चर्चा करने वाले हैं कि आपका admit card कब से मिलने जा रहे हैं और आपका एग्ज़ाम कब होंगे। तो इन सारे चीज़ों को हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो को। यदि आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि कोई भी इससे रिगार्डिंग कोई भी न्यूज़ आए तो हम सबसे पहले आपको बता बता देंगे। और आप इन सारी चीज़ों की जानकारियाँ प्राप्त करने के लिए कि आपका admit card कब मिलेंगे, एग्ज़ाम कब होंगे, इसके लिए आपको पूरा वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको सारे चीज़ों का क्लियरली पता चल पाए कि क्या, कैसे, कब एग्ज़ाम होंगे और कब से admit card मेरा मिलने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। यदि हम बात करें, सबसे पहले हम लोग कर लेते हैं admit card के बारे में कि आपका admit card कब से दिए जाएँगे। तो admit card की हम यदि बात करें तो एग्ज़ाम से हम आपको बहुत दिनों से बताते आ रहे हैं कि एग्ज़ाम से आपको मात्र चार से पाँच डेज पहले दिए जाते हैं और वो भी ऑफलाइन मोड में, वो आपको विद्यालय जाकर लेने होंगे क्योंकि यह डाउनलोड नहीं होते हैं, आपको विद्यालय से ही जाकर लेने होते हैं। तो इसके लिए आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं, नहीं है। जैसे ही मतलब आपका एग्ज़ाम शेड्यूल किए जाएँगे वैसे ही आपका admit card मिल जाएगा, वो भी विद्यालय से मिल जाते हैं। तो हम बात कर लेते हैं कब तक आपका admit card मिलेंगे और कब तक आपका एग्ज़ाम शेड्यूल कराए जाएँगे। तो पहले ये दोनों चीज़ को देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग आगे बात करेंगे। यदि हम एग्ज़ाम डेट की बात करें तो आपका जो एग्ज़ाम है पंद्रह जुलाई तक शेड्यूल कर दिया जाएगा, आपका एग्ज़ाम ले लिया जाएगा। तो इसमें कोई दो राय की बात नहीं है कि आपका एग्ज़ाम अब बहुत जल्द होने जा रहा है, क्योंकि अब आपका एग्ज़ाम तो लेना ही पड़ेगा और इतने दिन जब वेट किए तो और कुछ दिन आप इंतज़ार कर लीजिए। और admit card उसी से पाँच छः दिन पहले आपको रिलीज किए जाएँगे। तो दस, दस से या बारह से आपका जो कह सकते हैं या आठ या दस से ही आपका admit card मिलना स्टार्ट हो जाएँगे और वो आपको अपने विद्यालय से ही मिलेंगे। तो इसमें और इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। और आपका एग्ज़ाम तो बहुत दिन चलने वाला है नहीं, वो आपका एग्ज़ाम मात्र चार डेज का एग्ज़ाम है। तो चार डेज आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा, उसके बाद आपका बहुत जल्द लेकिन आपका रिज़ल्ट भी प्रकाशित कर दिया जाएगा। बिहार, बिहार मध्यमा की तरह नहीं आपका रिज़ल्ट फंसाएगा, उसमें लगभग डेढ़ महीना लगाया था, लेकिन आप लोगों के रिज़ल्ट में दस से पंद्रह से पंद्रह सोलह दिन में आपका रिज़ल्ट दे दिया जाएगा, क्योंकि एलेवेंथ का जो नामांकन होने जा रहा है उसमें सारे बच्चों का रिज़ल्ट रहना अनिवार्य रहता है। जैसे कि सी बी एस ई हो गया, C B S E C B S E board हो गया, जैसे जे एस सी झारखंड बोर्ड हो गया, या आई सी आई सी बोर्ड का हो गया, या मध्यमा बोर्ड का लीजिए, संस्कृत बोर्ड। तो इन सारे बच्चों का रिज़ल्ट जब तक तैयार नहीं होगा तब तक सारे बच्चे एलेवेंथ में नामांकन के लिए ऑनलाइन फॉर्म भर ही नहीं सकते। तो इसीलिए सबका रिज़ल्ट रहना, सभी बोर्ड के बच्चों का रिज़ल्ट होना ज़रूरी हो जाता है। इसलिए आपका भी एग्ज़ाम बहुत जल्द ले लिया जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसके लिए अब आप अपने तैयारी को अच्छे से करते रहिए। आप जितना अच्छा तैयारी करिएगा आपको उतना ही अच्छे मार्क आएँगे और उसमें वो उसमें आपको अच्छे नंबर आएँगे तो आप अच्छे मतलब विद्यालय या कॉलेज में एडमिशन करवा सकते हैं, यहाँ पर भी आप एलेवेंथ में नामांकन करवाना चाहते हैं। इसका जो होते हैं ना वो अचानक से डेट आ जाता है। जैसे बिहार के ही हम बात करें तो बिहार मध्यमा हुआ था तो उसको भी चार अप्रैल से अचानक से डेट आ गया था। तो आप लोगों का भी कोई कोई ज़रूरी नहीं है पंद्रह से ही होंगे, उससे पहले भी शेड्यूल कर दिया जाएगा। तो इसका अचानक से डेट आ जाते हैं तो इसके लिए आपको तैयार रहना, पूरे प्रिपेयर रहना है, क्योंकि चार दिन का ही एग्ज़ाम होंगे और जैसे ही डेट आएगी तो आपको मतलब बहुत टाइम मिलेंगे नहीं, क्योंकि उससे मात्र तीन चार पाँच रोज़ आपका पहले आपका admit card दिया जाएगा और उसके बाद आपका एग्ज़ाम शेड्यूल कर दिया जाएगा। और डेली एग्ज़ाम रहता है, आपको बीच में गैप नहीं रहता है। मतलब आज एग्ज़ाम हुआ तो फिर कल भी एग्ज़ाम होंगे, तो मात्र ऐसे करके तीन चार दिन में आपका एग्ज़ाम ले लिया जाता है। और उसमें भी एक दिन में दो शिफ्ट होते हैं, तो एक दिन में दो शिफ्ट लिया जाता है, तो टोटल चार दिन में आठ आपका पेपर ले लिया जाता है ऐच्छिक लगा के। तो आपको इसके लिए पूरी तरह से प्रिपेयर रहना है ताकि आप अच्छे तरीके से उसमें कवर करके लिख के आए। तो और जैसे ही आगे हमको इसकी कोई भी जानकारी मिलती है हम आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। Thank you.